राहुल गांधी की रुक्मियाद रध होने के बाद ऐसा मालूम होता है कि अब अपोजेशन एक जुट होते हुए दिख रही है जहाँ एक तरफ पियम मोधी ने कहा कि कुछ जमाते करप्ट लीडरों को बचाने की मुहिम में लगी है तो वहीं अपोजेशन उनसे अडानी मामले पर जवाब मांगते हुए नज़र आ रही है प्रस्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाया उसने आज प्रस्टाचार और प्रस्टाचारियों दोनों की जड़े हिला दिये प्रस्टाचारी तो वो खुद है एक लुटेरे लोकों को जो लोग भगोडे हैं यहां के पैसे लेके गए हैं बैंक लूटे हैं करजाक याने इंडिस्ट्री के नाम पर इंवेस्टमेंट के नाम पर चन्द लोग बैंकों से लाए सी से पैसे उठाकर अपनी संपत्ति बढ़ा रहें और चन्द लोग तो भाग जा रहें उनके पीछे तो यह नहीं गिरें उनको तो कुछ भी नहीं बोल उनके बारे में एंक्वारी करने को तयार नहीं, जेपीसी करने को तयार नहीं, तो क्या वो करप्ट है, करप्ट लोकों के साथ मिले हैं, क्या हम, तो करप्ट लोकों को सपोर्ट वो कर रहे हैं, ये चोर उल्टा कोतवाल को डाटे, ऐसी बात हो रही है। मिटिंग को नए गए थे लेकिन अपोजिशन यूनिटी है और रहेगी महाराष्टा में रहेगी और देश में भी रहेगी हम एक साथ है लेकिन हमारी जो कोई मुद्देत है को हमने जहां तक पहुंचा ना था हमने पहुंचा जे है और उसका रिजल्ट हमें मिल गया है हम तो पुर्णा भूमिका निभा रहे है और राष्टियस तरपे भी हम लोग सभी विफख्ष्टे के साथ हम रहेंगे जो सवाल पुष्टा है उसकी लोगसभा के सदस्ता रद्द होती है उनका घर खाली किया जाता है उनको दो साल के सजा होती है क्या यही है आपकी दिमक् वहीं लोगसभा स्पीकर उमबर्ला के खिलाफ अपोजिशन पार्टिया तहरी के आद में एत्मात ला सकती है जराय के हवाले से यह जानकारी मिली है राहूल गांधी के रुक्तियत खत्म करने और सदन में जानिबदारी का एज़ाम लगा कर लोगसभा स्पीकर के खिलाफ सोंबार को नो कॉन्फिदेंस मोशन लाया जा सकता है लेकिन कुछ-कुछ पहल ऐसा लिया जाते हैं साधन की तरफ से कभी-कभी सवाल तो उठते हैं तो यह सवाल को लेकर विपास के जो नितागन है उसमें चट्चा सवहविक है और नो कॉन्फिदेंस मतला अविशास की प्स्तप की बात किसी ने कहे होंगे, ऐसा नहीं हम, मिम्र हो ने इक होज भी रहे हैं लेकिन उसका मतल़ यह नहीं कि अविशास प्स्तप की आ गए है सवाल ये है कि क्या राहुल गानी की रुक्रियत अपोजिशन को एक खेमे में लाने की वज़ा बन जाएगी? क्या जो तीसरा मोर चासुख बुगाहट थी वो अब दब जाएगी और मरकजी हुकुमत के खिलाफ सब मुतहिद होकर एक साथ आजाएगे? वोरी बुट जीमिडिया